नमस्कार, Kisaan Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं रेशमा आपके साथ। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात की 105वीं कड़ी में देशवासियों से अपने विचार किए साझा। संभल में सोत नदी को पुनर्जीवित करने के लिए लोगों के प्रयास को बताया जन भागीदारी का बेहतरीन उदाहरण। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किसानों के हित के लिए किए गए फैसलों को गिनाया। मुंबई में आयोजन कार्यक्रम में कहा, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्सपोर्ट ने किसानों के लिए खोले निर्यात के द्वार। स्वच्छ भारत अभियान ग्रामीण टू के तहत देश के नाम जुड़ी एक और कामयाबी। भारत के 75% गांव हुए ODF Plus. केंद्रीय Jal Shakti मंत्री Gajendra Singh शेखावत ने PM Modi के नेतृत्व को दिया श्रेय। 80% महिलाओं के जीवन में खादी के कारण आया क्रांतिकारी बदलाव। खादी और ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष ने कहा, पिछले 9 वर्षों में खादी गरीबी उन्मूलन, कारीगर सशक्तिकरण और खाद्य सुरक्षा का बना सबसे मजबूत हथियार। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात की 105वीं कड़ी के जरिए देशवासियों से अपने विचार साझा किए। प्रधानमंत्री मोदी ने संभल में अतिक्रमण के कारण विलुप्त विलुप्त होती हुई नदी के लोगों के प्रयास से पुनर्जीवित होने का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि सोत नदी को फिर से जीवित कर लोगों ने जन भागीदारी और सामूहिकता का शानदार उदाहरण पेश किया है।
70 से ज्यादा गांव हो, हजारों की आबादी हो और सभी लोग मिलकर एक लक्ष्य, एक ध्येय की प्राप्ति के लिए साथ आ जाए, जुट जाए, ऐसा कम ही होता है। लेकिन संभल के लोगों ने ये करके दिखाया। इन लोगों ने मिलकर जनभागीदारी और सामूहिकता की बहुत ही शानदार मिसाल कायम की है। दरअसल इस क्षेत्र में दशकों पहले सोत नाम की एक नदी हुआ करती थी। अमरोहा से शुरू होकर संभल होते हुए बदायूं तक बहने वाली ये नदी एक समय इस क्षेत्र में जीवनदायिनी के रूप में जानी जाती थी। इस नदी में अनवरत जल प्रवाहित होता था, जो यहाँ के किसानों के लिए खेती का मुख्य आधार था। समय के साथ नदी का प्रवाह कम हुआ। नदी जिन रास्तों से बहती थी वहाँ अतिक्रमण हो गया और ये नदी विलुप्त हो गई। नदी को माँ मानने वाले हमारे देश में संभल के लोगों ने इस सोत नदी को भी पुनर्जीवित करने का संकल्प ले लिया। पिछले साल दिसंबर में सोत नदी के कायाकल्प का काम 70 से ज्यादा ग्राम पंचायतों ने मिलकर शुरू किया। ग्राम पंचायतों के लोगों ने सरकारी विभागों को भी अपने साथ लिया। आपको ये जानकर खुशी होगी कि साल के पहले छह महीने में ही ये लोग नदी के 100 किलोमीटर से ज्यादा रास्ते का पुनरुद्धार कर चुके थे। जब बारिश का मौसम शुरू हुआ तो यहाँ के लोगों की मेहनत रंग लाई और सोत नदी पानी से लबालब भर गई। यहाँ के किसानों के लिए खुशी का एक बड़ा मौका बनकर आया है। लोगों ने नदी के किनारे बांस के दस हजार से भी अधिक पौधे भी लगाए हैं ताकि इसके किनारे पूरी तरह सुरक्षित रहें। नदी के पानी में तीस हजार से अधिक गंबूसिया मछलियों को भी छोड़ा गया है ताकि मच्छर न पनपे।
केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने मुंबई विश्वविद्यालय में लक्ष्मण राव इनामदार स्मृति व्याख्यान में कहा कि सहकारिता के क्षेत्र में कई सुधार हुए हैं, जबकि आमूलचूल परिवर्तन ग्रामीण क्षेत्र में हुआ है। सहकारिता विषय पर उन्होंने कहा कि कृषि मंत्रालय से सहकारिता को अलग करने के बाद सहकारिता आंदोलन को नई गति मिली है। उन्होंने कहा कि आने वाले पाँच सालों में तीन लाख नए पैक्स बनाए जाएंगे। हर पंचायत में एक पैक्स होगा और ये पैक्स बहुआयामी होंगे।
आमूलचूल परिवर्तन ग्रामीण क्षेत्र के अंदर हुआ है। हमने तय किया है कि आने वाले पांच सालों में तीन लाख पैक्स नए बनाएंगे और हर पंचायत के अंदर एक पैक्स होगा और ये पैक्स मल्टी डायमेंशनल होंगे। पैक्सी डेयरी का काम करेगा, पैक्सी मछुआरा समिति का काम करेगा, पैक्स सस्ती अनाज की दुकान भी चला पाएगा, पैक्स सस्ती दवाइयों की दुकान भी चला पाएगा और पैक्स भंडारण का भी काम करेगा। तो एक समस्या थी कि पैक्स वायबल नहीं रहे थे। पैक्स की ऋण लेने की और ऋण देने की दोनों सीमाओं को तय कर दिया गया था, तो आधे परसेंट पौने परसेंट में पैक्स वायबल नहीं बचे थे। बीस प्रकार की नई गतिविधियां हमने पैक्स के साथ जोड़कर पैक्स को वायबल बनाया।
अमित शाह ने कहा कि मोदी सरकार ने multi state organic cooperative society बनाई, जो देश भर में ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को खरीदने और विश्व के बाजार में बेचने की व्यवस्था करेगी। एक मल्टी स्टेट एक्सपोर्ट कोऑपरेटिव भी बनाई, जो किसानों के उत्पादों को एक्सपोर्ट करेगा और इसका पूरा मुनाफा सीधा किसान के पास जाएगा। इसके अलावा एक मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बीज समिति भी बनाई गई है। उन्होंने कहा कि विश्व की सबसे बड़ी खाद्यान्न भंडारण योजना भी पैक्स के माध्यम से आगे चलाई जाएगी।
Multi state organic cooperative society बनाई, देश भर में ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को और कुदरती खेती करने वाले प्रोड्यूस को जो ऑर्गेनिक होते हैं, इसको खरीदने की और विश्व के बाजार में बड़े ऊंचे दामों से बेचने की व्यवस्था ये जैविक सोसाइटी करेगी। एक मल्टी स्टेट एक्सपोर्ट कोऑपरेटिव भी बनाया, जो किसानों के दाम को और उत्पादों को एक्सपोर्ट करेगा, इसका पूरा मुनाफा सीधा किसान के पास ट्रांसफर होगा। और एक मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बीज समिति के लिए भी बनाया। विश्व की सबसे बड़ी खाद्यान्न भंडारण योजना भी पैक्स के माध्यम से हम आगे चलाने वाले हैं। इसके साथ साथ सहकारिता यूनिवर्सिटी भी बनाने वाले हैं। जैम के माध्यम से सारे कोऑपरेटिव्स की चीजों को बेचने की भी व्यवस्था की है और 1100 एफपीओ भी नए पैक्स के माध्यम से होंगे। पैक्स अब सीएससी का भी काम कर पाएंगे।
अमित शाह ने कहा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने कई सरकारी बदलाव भी किए हैं। उन्होंने कहा कि इनकम टैक्स में कोऑपरेटिव और कॉरपोरेट दोनों को एक समान स्तर पर लाने का काम आज़ादी के बाद पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। उन्होंने कहा कि कोऑपरेटिव की गतिविधियों को अगर हम समय अनुसार अत्याधुनिक तकनीक के साथ जोड़कर आगे बढ़ाएं तो भारत जैसे देश में रोजगार के साथ अर्थतंत्र के विकास का इससे बड़ा और अच्छा तरीका कोई नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार आने वाले दिनों में सहकारिता क्षेत्र में कई नए कदम उठाने जा रही है।
ढेर सारे सरकारी बदलाव भी किए हैं। इनकम टैक्स के अंदर कोऑपरेटिव और कॉरपोरेट दोनों को एक समान स्तर पर लाने का काम आजादी के बाद पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने किया है। टैक्सेशन में एक ही लेवल कर लगभग लगभग दस हजार करोड़ से ज्यादा पुराना डिस्प्यूट और हर साल तीन हजार करोड़ की टैक्स की बचत चीनी कोऑपरेटिव मिलों के साथ करने का फैसला भारत सरकार ने किया है। सहकारी समितियों के अधिभार को बारह परसेंट से घटाकर सात परसेंट कर दिया। मैट को साढ़े अठारह से साढ़े पंद्रह परसेंट कर दिया। मित्रों, आज मैं यहां पर आया हूं तब ये कहने आया हूं कि कोऑपरेटिव की गतिविधि को अगर हम समय के साथ बदलकर आधुनिक से आधुनिक टेक्नोलॉजी को कोऑपरेटिव क्षेत्र आत्मसात कर कर आगे बढ़े तो मुझे पूरा विश्वास है आज के समय में भारत जैसे देश में रोजगारी के साथ अर्थतंत्र के विकास का इसके बड़ा और अच्छा तरीका और कोई नहीं है।
और स्वच्छ भारत अभियान ग्रामीण टू के तहत एक और सफलता मिली है। देश के 75% गाँव ODF Plus हो गए हैं। तकरीबन 4.43 लाख गांवों ने खुद को ODF Plus घोषित किया है। 2025 तक देश के गांवों को ODF Plus करने का लक्ष्य है। इसके साथ ही 5 करोड़ लोग स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत चलाए गए विभिन्न कार्यक्रमों का हिस्सा बने हैं, जबकि 2.05 करोड़ लोग श्रमदान से जुड़े हैं। इन सभी विषयों पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh शेखावत से बात की हमारे संवाददाता चंद्रशेखर ने।
हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री Gajendra Singh Shekhawat ji. Sir, ODF plus को लेकर के जो विलेज हैं उस पर लेकर के अभी कहाँ तक अचीवमेंट मिल पाई है?
ये 2014 में माननीय प्रधानमंत्री जी की संकल्प कि हम देश को खुले में शौच से मुक्त करेंगे, उस संकल्प के अध्ययन काम करते हुए मुझे प्रसन्नता है कि 2 अक्टूबर 2019 को जो तय तिथि थी तब तक देश ने अपने आप को खुले में शौच से मुक्त घोषित कर दिया था। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी ने इससे आगे बढ़ करके कहा कि अब हम संपूर्ण स्वच्छता की तरफ देश को लेकर के जाएंगे। ये हमारे लिए लक्ष्य नहीं, एक पायदान मात्र था। और 2019 से जो विषय हमने नया प्रारंभ किया, प्रधानमंत्री जी की संकल्पना कि देश के हर गांव में लिक्विड और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, उसके डिस्पोजल की ठीक से व्यवस्था हो, क्लस्टर ऑफ विलेजेस के बीच में इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किए जाएं। 3 स्तर बनाए गए थे, एक राइजिंग, एस्पायरिंग और मॉडल विलेजेस। आज मैं गर्व के साथ में कह सकता हूं कि देश का हर छठा गांव आज मॉडल विलेज हो गया है और साथ ही साथ में देश के 75% गांवों ने आज ODF Plus कैटेगरी में अपने आप को क्वालिफाई कर लिया है। ये निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी सफलता है और इस सफलता से उत्साहित होकर के हम अपने काम की गति को बढ़ाते हुए इस लक्ष्य को तय समय से पहले प्राप्त करने में हम जुटे हैं और हम निश्चित रूप से सफल होंगे।
स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा भी चल रहा है और आपने कहा कि जब ये पखवाड़ा ख़त्म होगा तो आप मानते हैं कि 10% जो आबादी है उसको आप जोड़ने में सफल होंगे। अभी की क्या इसकी अचीवमेंट है?
देखिए, 15 तारीख से पिछले महीने में माननीय हरदीप पुरी जी और आदरणीय गिरिराज सिंह जी की पावन उपस्थिति में हमने प्रधानमंत्री जी का जो संकल्प है कि हम whole of the government approach के साथ में काम करें, उस दृष्टिकोण से हमने साथ मिलकर के इस स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े का सूत्रपात किया था। आठ दिन बीते हैं, लेकिन मैं गर्व के साथ में कह सकता हूं कि अब तक देश में पाँच करोड़ लोगों ने स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा के साथ में अपनी सहभागिता सुनिश्चित की है और देश में लगभग दो करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इस स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा के निमित्त श्रमदान किया है। वो श्रमदान समुद्र के तटों पर सफाई के दृष्टिकोण से हो सकता है, वो श्रमदान नदियों के तटों पर सफाई के दृष्टिकोण से हो सकता है। ऐसे सारे रेफरेंस पॉइंट्स जो समाज जीवन में महत्ता रखते हैं, उन सब ऐसे आइकॉनिक प्लेसेस पर इस तरह के श्रमदान के कार्यक्रम हुए जिनमें दो करोड़ लोग अब तक जुटे हैं। देश में करोड़ों लोगों ने खड़े होकर के स्वच्छता की शपथ ऐसा लिया है। मुझे पूरा विश्वास है कि दो अक्टूबर तक जैसे जैसे ये, ये पखवाड़ा और अधिक ऊंचाइयों को छुएगा, देश के दस प्रतिशत लोग प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से इससे जुड़ेंगे और इसके कारण से स्वच्छता को लेकर के जो एक नई ऊर्जा का सृजन होगा, नई चेतना का सृजन होगा, ये देश को जो है और आगे ले जाने में, स्वच्छता के दृष्टिकोण से आगे ले जा करके माननीय प्रधानमंत्री जी के सपनों का संपूर्ण स्वच्छ ग्रामीण भारत बनाने में जो है एक बहुत बड़े मील के पत्थर के रूप में होगा। देखिए, मैं सबसे कहूँगा कि इस पखवाड़े के समय में जुटें और स्वच्छता के इस संकल्प को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। मेरे द्वारा, मेरे परिवार के द्वारा कहीं भी स्वच्छता कॉम्प्रोमाइज न हो, इस दृष्टिकोण से हम सबको शपथ पूर्वक काम करने की आवश्यकता है, हम सबको जुटना चाहिए।
तो ये थे केंद्रीय मंत्री Gajendra Singh शेखावत, कैमरा पर्सन राजेश शर्मा के साथ चंद्रशेखर, DDNews, दिल्ली।
और राष्ट्रीय उच्चतर कृषि शिक्षा परियोजना यानी नाहेफ के जरिए देश के कृषि विश्वविद्यालय के छात्र विदेशों में कृषि ज्ञान और कौशल विकास के प्रशिक्षण के लिए विदेशों में जा रहे हैं। इसी क्रम में श्री कर्ण नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर के कुलपति प्रोफेसर बलराज सिंह की पहल से कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर के छात्र थाईलैंड, पश्चिमी सिडनी और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के भ्रमण पर जा रहे हैं। इस विषय पर हमारे संवाददाता ओपी यादव ने बात की एस के एन कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर के कुलपति प्रोफेसर बलराज सिंह से।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा राष्ट्रीय उच्चतर कृषि शिक्षा परियोजना चलाई जा रही है और इसी परियोजना के जरिए देश भर के बच्चों का विकास न केवल भारत में हो रहा है बल्कि वो विदेशों में जाकर कृषि से जुड़ी तकनीक और कौशल विकास से संबंधित हुनर सीखकर स्वदेश लौट रहे हैं। अभी इसी क्रम में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है श्री कर्ण नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर के कुलपति प्रोफेसर बलराज सिंह। यहाँ के बच्चे भी विदेशों में गए हैं और कौशल विकास के साथ साथ कृषि में हो रहे नवाचार और शोध का जायजा लेकर आए हैं। सर, अगर बात करें नाहेप की, आपके विश्वविद्यालय में आपके सहयोग से बच्चे विदेशों में जा रहे हैं, नाहेप क्या परियोजना है?
ये जो परियोजना है ये वर्ल्ड बैंक फंडेड परियोजना है। National agriculture higher education project जो है, नाहेप जिसको बोलते हैं आप, वो जो है उसका तात्पर्य है एक तो आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो यूनिवर्सिटी में, जैसे कि स्मार्ट क्लासरूम्स, लेबोरेटरीज, और इसके अतिरिक्त जो है बच्चों का देश में अच्छे रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशंस में एक्सपोजर विजिट हो, ट्रेनिंग्स हो, और इसके अतिरिक्त विदेशों में भी उनका पार्टिसिपेशन हो, अच्छी जो विदेशों में यूनिवर्सिटियां हैं या इंस्टीट्यूशन हैं उनके अंदर, साथ साथ जो हमारे वैज्ञानिक हैं उनका भी एक्सपोजर विजिट ट्रेनिंग्स हो, बाहर जाएं।
नाहेप के जरिए आपके विश्वविद्यालय के बच्चे कौन कौन से देशों में गए हैं, कितने से बच्चे गए, कितने दिन का कार्यक्रम था और किस विषय पे उन्होंने खास वहाँ पे नॉलेज गेनिंग की?
देखिए, हमारे जो बच्चे हैं नाहेप के तहत वो तीन देशों में अभी तक गए हैं। पहला एआईटी बैंकॉक थाईलैंड के अंदर गए, फिर दूसरा ग्रुप जो है हमारा नौ बच्चों का वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया गया, अभी दो महीने के बाद वो जो बैच लौटेगा। और पहले वाले की थीम थी smart farming technologies in agriculture, जो एआईटी बैंकॉक में जाकर आए। और अभी जो वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी गए हैं overall development of agriculture in Australia इस विषय पे, और रिसेंट डेवलपमेंट्स इन एग्रीकल्चर, ये सारी चीज़ें सीखने के लिए वहाँ गए हैं। और तीसरा बैच फिर वापस से अभी हाल ही में एक हफ्ता पहले एआईटी बैंकॉक गया सात बच्चों का, तो वो भी जो है हाईटेक जो टेक्नोलॉजीज हैं या स्मार्ट फार्मिंग टेक्नोलॉजीज हैं, एक महीने तक उनको सीख के आएगा। इसके अतिरिक्त मैं ये भी बताना चाहूँगा साथ में फैकल्टी के हमारे सदस्य वो भी जा रहे हैं तीन महीने, दो महीने, एक महीने, पंद्रह दिन की एक्सपोजर विजिट या ट्रेनिंग्स के ऊपर। हम बड़े पैमाने पर अब ये कार्यक्रम चला रहे हैं जॉबनेर में और लाल सोट के अंदर दूसरी जगह भी इसको चलाएंगे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का।
जो अंतर्राष्ट्रीय विजिट हो रही है उससे कहीं ना कहीं जो आप एक मिशन लेके चल रहे हैं कि मेरे बच्चे प्रोफेशनलिज्म को समझें, कौशल दक्षता हो और पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट हो, तो जो दूसरे देशों में जाएंगे तो कहीं ना कहीं इन सभी चीज़ों का उनमें एक नया समावेश होगा, तो उससे एक नए भारत की तस्वीर कृषि क्षेत्र में युवाओं के।
बिल्कुल निश्चित रूप से आपने बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल रखा है और हम तो ये भी चाहेंगे कि सिर्फ ये नहीं कि भाई जाके देख के आए क्या हो रहा है वहाँ सीख के आए, हम तो ये भी चाह रहे हैं कि ये भविष्य में चलता रहे एक्सचेंज प्रोग्राम। हम एमओयू भी साइन करना चाहते हैं बाहर की, चाहे यूनिवर्सिटीज हों, चाहे अफ्रीका के देश हों, चाहे वो अमेरिका जैसे देश, ऑस्ट्रेलिया हो या दूसरे देश हों, सब जगह हम चाहते हैं सहयोग स्थापित करना।
तो ये श्री कर्ण नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर के कुलपति प्रोफेसर बलराज सिंह, जिनका मानना है कि राष्ट्रीय उच्चतर कृषि शिक्षा परियोजना के जरिए एक और जहां विश्वविद्यालय के छात्र और शिक्षक विदेशों में जाकर कृषि में हो रहे शोध और नवाचार को समझ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर विदेशों में जाने से उनमें कौशल दक्षता और व्यक्तित्व विकास के नए गुण उभर कर सामने आ रहे हैं। मेरे सहयोगी कैमरामैन गिरधर के साथ मैं ओपी यादव, DDNews, जयपुर।
और भारत सरकार की सहकार से समृद्धि की संकल्पना को साकार करने के क्रम में भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन यानी नाफेड की राजधानी नई दिल्ली में छियासठवीं आम सभा की बैठक हुई। बैठक के विषय पर नेफेड के अध्यक्ष विजेंद्र सिंह से बात की हमारे संवाददाता ओपी यादव ने।
नेफेड की छियासठवीं वार्षिक आम सभा की बैठक हुई। इस बैठक के आयोजन के क्या मायने रहे और इससे भविष्य में किस तरह किसानों को आर्थिक रूप से सशक्त और मजबूत बनाने की संकल्पना बनेगी, इन सभी विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नेफेड के चेयरमैन विजेंद्र सिंह। सर, अगर बात करें नेफेड को आपने अभी दो करोड़ का शुद्ध लाभांश दिलाया है मार्च 2023 से, अभी टारगेट 400 करोड़ का भी आपने लिया है, ये बेहतरीन उपलब्धि पर आपकी क्या प्रतिक्रिया?
देखिए, एक कहावत है, there is no end to improvement. तो ये जो लाभ हमारा बढ़ा है, पहले डेढ़ सौ करोड़ था, पिछले साल ढाई सौ करोड़ रहा, अब चार सौ करोड़ होने की उम्मीद है, क्योंकि ढाई सौ करोड़ तो अभी तक हो चुका है। तो ये इसका मेन क्रेडिट जो है हमारे एमडी और हमारे सीनियर मेंबर और सारे पूरे स्टाफ को जाता है, मेरा ये मानना है। क्योंकि हम नेफेड का बोर्ड तो एक नीतिगत फैसले लेता है, पॉलिसी डिसीजन लेता है, गवर्नमेंट की स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए अधिकारियों को कहता है। नेफेड को जो भी गवर्नमेंट से ड्यूटी मिली है या प्राइमरी सोसाइटीज़ के प्रति जो अपने मेंबर्स के प्रति उनकी ड्यूटी है, नेफेड ने बेखूबी से निभाया है, पूरी तन्मयता से उनकी मदद की है मेंबरान की। और विशेषकर कोविड के टाइम में नेफेड के बोर्ड को बधाई इस बात की देता हूं कि ये तय किया था, जब घर से कोई नहीं निकलता था, हमारे देश में ही नहीं विदेश में भी नहीं निकलते थे, तब भी नेफेड के लोगों ने, नेफेड के स्टाफ ने बाहर निकल के अंडमान निकोबार तक भी गवर्नमेंट के कहने पर राशन भिजवाया है। चना, दाल, चावल जो भी कुछ उन्होंने देना था पूरे देश में दिया है। और बोर्ड ने यह भी तय किया था अगर किसी स्टाफ के मेंबर की डेथ होगी तो 40 लाख रुपए उस परिवार को दिए जाएंगे, और हमने दिए भी हैं।
वर्तमान परिदृश्य में जिस तरह हम देख रहे हैं नेफेड की उत्तरोत्तर तरक्की और सहकार से समृद्धि की संकल्पना को सच्चे मायने में साकार करने की प्रतिबद्धता आप आगे ले जा रहे हैं, क्या कहेंगे?
प्रधानमंत्री जी की सोच है और अमित शाह जी की है कि प्राइमरी सोसाइटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा देश में हो और प्राइमरी सोसाइटीज़ को हम डायरेक्ट मेंबर बना के उनके साथ अपना कारोबार करें और उनको हर एक चीज़ का लाभ पहुंचना चाहिए। तो वही हमारी सोच है, उसी उन्हीं के दिशा निर्देश पे हम चल रहे हैं।
तो ये थे नेफेड के चेयरमैन बृजेंद्र सिंह, जिनका मानना है कि नेफेड की छियासठवीं वार्षिक आम सभा में एक और जहां साल भर का लेखा जोखा प्रस्तुत किया गया, वहीं दूसरी ओर किसानों की आर्थिक तरक्की के साथ भारत सरकार के सहकार से समृद्धि की संकल्पना को पूरा करने की प्रतिबद्धता का आकलन भी किया गया। मेरे सहयोगी कैमरामैन उत्तम सिंह के साथ मैं OP Yadav, DD News, Delhi.
खादी और ग्रामोद्योग आयोग, सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के अध्यक्ष मनोज कुमार ने उत्तर प्रदेश के शामली जिले के पंजोखरा में स्थित चौधरी चरण सिंह बहुउद्देशीय प्रशिक्षण केंद्र में आयोजित एक कार्यक्रम में प्राकृतिक पेंट प्रशिक्षण यूनिट का उद्घाटन किया। इस अवसर पर उन्होंने 40 टर्न वुड क्राफ्ट मशीनों का वितरण कर खादी कारीगरों के साथ खादी संवाद किया। कारीगरों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की लोकल खादी ग्लोबल ब्रांड बन चुकी है। खादी की उन्नति से खादी सेक्टर में कार्यरत लगभग 80 प्रतिशत महिलाओं के जीवन में क्रांतिकारी बदलाव आया है। खादी कारीगरों को संबोधित करते हुए केवीआईसी अध्यक्ष ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पिछले नौ वर्षों में खादी गरीबी निर्मूलन, कारीगर सशक्तिकरण, खाद्य सुरक्षा, महिला सशक्तिकरण और बेरोजगारी उन्मूलन का सबसे सशक्त, सक्षम और सफल अस्त्र और शस्त्र बना है। उन्होंने कहा कि गांव-गांव तक रोजगार पहुंचाने के लिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग लगातार प्रयत्नशील हैं। पिछले तीन वर्षों में इतिहास रचते हुए खादी और ग्राम उद्योगी उत्पादों का कारोबार एक दशमलव तीन चार लाख करोड़ रुपए का को पार कर गया है, जबकि नौ दशमलव पाँच चार लाख नए रोजगार का सृजन हुआ है। कर्नाटक में कावेरी नदी जल बंटवारे के मुद्दे पर किसानों और कन्नड़ समर्थक संगठनों ने विरोध प्रदर्शन किया। किसान तमिलनाडु को कावेरी का पानी दिए जाने के आदेश का विरोध कर रहे हैं। विरोध प्रदर्शनी के मद्देनजर पुलिस ने पूरे कर्नाटक में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी है। कावेरी जल नियमन समिति ने अपने आदेश में कर्नाटक को अगले पंद्रह दिन तक तमिलनाडु को हर दिन पाँच हजार क्यूसेक पानी देने का निर्देश दिया था। किसानों ने राज्य सरकार से पड़ोसी राज्य को पानी नहीं छोड़ने का आग्रह किया। भारी बारिश की वजह से महाराष्ट्र के नागपुर में आम जनजीवन पूरी तरह प्रभावित हुआ है। कुछ घंटों के भीतर बहुत अधिक बरसाव की वजह से रिहायशी इलाकों में पानी भर गया। कई इलाकों में एक से चार फीट तक जलभराव हो गया। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के लोगों को बाढ़ प्रभावित इलाकों से सुरक्षित निकाला। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने प्रभावित इलाकों का दौरा किया। इस बीच प्रशासन ने एहतियातन स्कूल कॉलेजों में छुट्टी का ऐलान किया है। मौसम विभाग ने फिलहाल नागपुर और आसपास के क्षेत्रों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। और आइए अब कुछ और महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डाल लेते हैं खास खबर में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के 11 राज्यों को 9 वंदे भारत ट्रेनों की सौगात दी। PM Modi ने इन ट्रेनों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। न्यूयॉर्क में India UN for Global South Delivering for Development कार्यक्रम को डॉक्टर एस जयशंकर ने संबोधित किया। जयशंकर ने कहा कि भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए विकास की संभावनाओं पर विचार करने की नींव रखी। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने न्यूयॉर्क में कई देशों के नेताओं से मुलाकातें की। विदेश मंत्री ने साइप्रस के अपने समकक्ष कैस्टेटिनियो काम्बो से वार्ता की और भारतीय विदेश मंत्री ने साइप्रस का भारत का मूल्यवान भागीदार बताया। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस चुनावी वादे पूरे न करने को लेकर सवालों के घेरे में है। एक अधिवक्ता ने दुर्ग न्यायालय में इसको लेकर मुकदमा दायर कर दिया है। विपक्षी दल में पीएम पद को लेकर खींचतान थमती दिखाई नहीं दे रही है। अब जदयू ने प्रधानमंत्री पद पर दावेदारी जताते हुए नीतीश के नाम की वकालत की है। सुरक्षा बलों को अमृतसर में बड़ी कामयाबी मिली है। बीएसएफ और पंजाब पुलिस ने एक संयुक्त अभियान में पाकिस्तानी ड्रोन और नशीले पदार्थों को बरामद किया है। तो Kisaan Samachar में फिलहाल इतना ही। अनुमति दें। नमस्कार।